ये तीन बातें गधे से सीखिए, कभी दुखी नहीं रहोगे। सफलता आपके कदम चूमेगी। सभी महिला पुरुष इस वीडियो का एक एक शब्द ध्यान से सुनिए। ये तीन बातें गधे से सीखिए, कभी मुसीबत में नहीं पड़ोगे। जय श्री कृष्ण दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर। सज्जनों, आज का प्रसंग आपके लिए बहुत ही मददगार साबित होगा। आपसे निवेदन है कि बस इस वीडियो को पूरा अवश्य देख लें, लेकिन उससे पहले आप अपनी पूरी सच्ची श्रद्धा से कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। हे लक्ष्मी माँ, जो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, उसके घर में कभी भी धन की कमी ना रहे। उसका पूरा परिवार हमेशा हंसता मुस्कुराता कुशल मंगल रहे। किसी वन में तीन मित्र रहते थे, सर्प, कछुआ और गधा। सर्प का नाम सहस्त्र बुद्धि था, क्योंकि उसके पास एक हजार बुद्धि थी। कछुआ, कछुए का नाम सद्बुद्धि था। कछुए को यह लगता था कि उसके अंदर सौ बुद्धि हैं और गधे का नाम एक बुद्धि था। एक दिन की बात, कछुआ और सर्प आपस में बातचीत कर रहे थे। तभी उनके पास भागता हुआ गधा आया और बोला, मित्र, अभी अभी मैं अपनी आंखों से इस जंगल में आग की एक छोटी सी चिंगारी देखकर आया हूँ। हमारे लिए यह सुरक्षित नहीं है, हमें चलकर किसी दूसरे स्थान पर रहना चाहिए। सोचो, अगर कभी विपत्ति आ जाए तो तुम क्या करोगे? सर्प कहने लगा, मित्र, मुझे किसी तरह की विपत्ति की चिंता नहीं है। अगर कभी विपत्ति से सामना भी पड़ गया तो मैं, मेरे अंदर तो सहस्त्र बुद्धि है, मैं अपनी एक हजार बुद्धि का प्रयोग करके अपनी जान बचा लूंगा। कछुआ बोला, मित्र, यदि कभी मेरा भी विपत्ति से सामना हो गया तो मैं भी अपनी सौ बुद्धि का प्रयोग करके अपनी जान बचा ही लूंगा। पर हमें अपने मित्र एक बुद्धि गधे की चिंता है कि विपत्ति में पड़ने पर ये बेचारा अपनी जान कैसे बचाएगा, क्योंकि इसके पास तो बुद्धि ही नहीं है। बुद्धिमानों के लिए तो कुछ भी असंभव नहीं है, पर संकट आने से पहले ही जो उपाय कर ले वास्तव में वही बुद्धिमान है। कहते हैं, कर्जा, शत्रु, रोग और अग्नि, इन चारों को यदि समय पर नहीं दबाया गया तो ये चारों घातक हो जाते हैं। मनुष्य को हर समय दूरदृष्टा बनकर रहना चाहिए। जो व्यक्ति भविष्य के परिणामों को ध्यान में रखकर कार्य करता है वो कभी मुसीबत में नहीं पड़ता। कोई भी कार्य करने से पहले हमें उसके परिणाम पर विचार कर लेना चाहिए। सहस्त्रबुद्धि सर्प को अपनी बुद्धि बल पर बड़ा ही अभिमान था। सोचा, अगर भविष्य में कभी संकट आया भी तो मैं कोई ना कोई युक्ति अवश्य निकाल लूंगा। सद्बुद्धि कछुआ भी यही सोचता था, इसलिए उन्हें किसी बात की कोई चिंता नहीं थी। एक दिन जंगल में आग फैल गई। आग को देखकर सहस्त्र बुद्धि ने अपनी एक हजार बुद्धि इधर उधर दौड़ाई। फिर सोचा, क्यों ना मैं किसी लंबे वृक्ष के सबसे ऊपरी हिस्से पर जाकर लिपट जाऊं, वहां तक आग नहीं पहुंचेगी। सर्प ने वैसा ही किया। वृक्ष के ऊपरी हिस्से पर कुंडली मारकर बैठ गया। कछुए ने देखा कि मैं अपनी जान कैसे बचाऊंगा। उसने भी अपनी सौ बुद्धि घुमाई और वो इस नतीजे पर पहुंचा कि पास में गोबर का ढेर था। सोचा, यहाँ पास में कोई सरोवर तो नहीं है, क्यों न मैं इस गोबर के ढेर में घुस जाऊं। ये गोबर गीला है, इसमें आग नहीं पहुंचेगी। कछुए ने भी ऐसा ही किया। वो गोबर के ढेर में जाकर छिप गया। अब गधे की बारी थी। गधा सोचने लगा, अब मैं क्या करूं, इनके पास तो सैकड़ों और हजारों बुद्धि थी, इसलिए इन्होंने अपना बचाव कर लिया, पर मेरे पास तो एक ही बुद्धि है और वो है संकट देखकर भागना। इतना कहकर गधा भी वहां से भाग खड़ा हुआ और भागते भागते वन से बाहर निकल गया। इधर आग ने पूरे वन को अपनी चपेट में ले लिया था। दो से तीन दिन में पूरा वन जलकर राख हो गया। धीरे धीरे जंगल की आग जब शांत हुई तो गधे ने सोचा कि अब अपने मित्रों से मिलना चाहिए कि देखें कहीं इस समय में वो क्या कर रहे हैं। यही सोचकर एक बुद्धि गधा मित्रों के स्थान पर गया तो उसने देखा कि सहस्त्र बुद्धि वृक्ष के ऊपरी हिस्से पर जला भुना लटका है। कछुए को देखा तो वो भी गोबर की राख में कोयला बना पड़ा था। यह दृश्य देखकर गधे के मन में एक बात याद आई। एक हजार के उल्टे लटके, सौ के पड़े उताने, एक बुद्धि के गादू राजा लंबे धरे पियाने। भला हुआ जो हमारे पास एक ही बुद्धि थी, वरना हमारा भी यही हाल होता। कहते हैं कभी-कभी अधिक बुद्धिमान लोग अपनी बुद्धि के घमंड में आकर बहुत बड़ी मूर्खता कर बैठते हैं, जिसका परिणाम बहुत बुरा होता है। हमें अपने ज्ञान का अभिमान कभी नहीं करना चाहिए और ना ही किसी को तुच्छ समझकर उसके द्वारा कही गई हित की बातों को अनसुना करना चाहिए। जब व्यक्ति को इस बात का अभिमान हो जाता है कि वो सब लायक है, उसे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, तब वो आलसी हो जाता है। उस खरगोश की तरह जो कछुए से हुए प्रतिस्पर्धा में कछुए से आगे निकलने के बाद आराम से सो गया और निरंतर चलते रहने वाला कछुआ विजयी हुआ। गधे की जान इसलिए बची क्योंकि उसने आलस नहीं किया और वो भागता रहा। गधे में ये गुण विशेष होता है, वो कभी आलस नहीं करता।
जब भी उसे किसी काम के लिए तैयार करो, वो हर समय अपने कार्य के लिए तत्पर रहता है और बिना रुके, बिना थके, बिना किसी तर्क वितर्क के कार्यरत रहता है। वो कभी ये नहीं कहता कि मुझे आज काम नहीं करना, मुझे आज आराम करना है, आज मुझे नींद सता रही है, आज मैं सोना चाहता हूँ। नहीं, हमें ये गुण गधे से अवश्य सीखना चाहिए जो निरंतर प्रयासरत रहते हैं, वही मंजिल तक पहुंच पाते हैं। ऐसे लोग ही सफलता के उच्च शिखर को छू पाते हैं। आलसी, निकम्मे, निठल्ले, कामचोर ये कभी सफल जीवन नहीं जी पाते। दूसरा गुण गधे से यह सीखना चाहिए, जैसे एक गधा हर परिस्थिति में, हर मौसम में अपने आप को तैयार रखता है, सर्दी हो या गर्मी, वो कभी मौसम देखकर कार्य नहीं करता। उसने हर मौसम के हिसाब से चलना सीख लिया है। मनुष्य को भी हर परिस्थिति के हिसाब से अपने आप को तैयार करना चाहिए। पता नहीं हमें किस समय किस स्थिति से गुजरना पड़ जाए। यदि हमने अपने आप को एक जैसा बना लिया तो याद रखना दूसरी स्थिति से आप सामना नहीं कर पाओगे। जैसे किसी व्यक्ति ने अपने जीवन में कभी गरीबी की मार नहीं देखी, हमेशा सुखों में ही पला बड़ा, यदि कभी उस पर गरीबी आ जाए तो वो गरीबी से कैसे लड़ पाएगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है समय के हिसाब से अपने आप को ढालना। मित्रों, और समय के हिसाब से अपने आप को तभी बदल सकते हो जब आपने पहले से उसकी तैयारी की हो। जो समय और परिस्थिति के हिसाब से अपने आप को नहीं बदलता वो कभी सुखी नहीं रह सकता। गधे की तीसरी शिक्षा यह है कि वर्तमान में जो भी रूखा सूखा आपके पास हो उसी से संतुष्ट रहना चाहिए। जैसे गधा खाने के पीछे कभी अपने मालिक से नहीं झगड़ता, मालिक उसे जो भी देता है वो उसी को खाकर संतुष्ट रहता है और पूरे उत्साह से अपना काम करता है। मनुष्य को चाहिए कि जो उसे प्राप्त है उसी में खुश रहे। कभी यह ना सोचे कि पड़ोसी इतना अच्छा खा रहा है, इतने अच्छे कपड़े पहन रहा है, हमें भी ऐसा ही करना चाहिए, चाहे इसके लिए कर्जा ही क्यों ना लेना पड़े। मित्रों, दूसरों को देखकर उनकी तरह बनने की या उनकी तरह करने की इच्छा भविष्य के लिए बनाओ, पर वर्तमान स्थिति में जो आपके पास है उसी से संतुष्ट रहो। देखा जाए तो लालसा कभी पूरी नहीं होती। एक चीज प्राप्त होने पर दूसरी की इच्छा होने लगती है, इसलिए संतुष्ट रहो और खुश रहो। यदि इस वीडियो से आपने कुछ सीखा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।